हेलो मैं हूँ टार्टू ये है फैदर और ये है स्टोन क्या आप बता सकते हैं इनमें कौन सी चीज है वी है फैदर और दर स्टोन बिल्कुल सही स्टोन इस हैवियर स्टोन इस हैवियर बिकाज उसका वेट ज्यादा है किसी भी चीज का वेट हमें ये बताता है कि वो कितनी भारी या हलकी है वेट मालूम करने के लिए हम अकसर मेजरिंग स्केल यूज करते हैं जिनके टू यूनिट्स हैं किलो ग्रैम एंड ग्रैम किलो ग्रैम एंड ग्रैम्स और मेजरिंग यूनिट्स ऑफ वेट ये किसी भी सॉलिट यानि ठोस चीज का वेट मालूम करने के लिए इस्तमाल होते हैं जो चीज हैविय होती है उसका वेट हम किलो ग्रैम में मेजर करते हैं किलो ग्रैम के लिए हम केजी लिख सकते हैं और जो लाइट चीजों होती हैं उनका वेट हम ग्रैम्स में मेजर करते हैं क्रैम्स के लिए हम जी लिख सकते हैं बताएं इस एलेफेंट और स्नेल में से किसका वेट क्रैम्स में होगा और किसका किलो ग्रैम्स में किलो ग्रैम्स में है और स्नेल का वेट ग्रैम्स में होगा क्यूंके एलेफेंट इस हैवियर। Do you want to win a star? Make a guess and identify a heavy object in your classroom and estimate its weight in kilograms. Weds का इस्तमाल हम अपनी रोज मर्रा की जिन्दगी में करते हैं। जैसे फल और सबजिया खरीदते हुए, दाले खरीदते हुए, और भी रोज मर्रा की कई चीजे खरीदते हुए हम वेट का इस्तमाल करते हैं। अमी ने 230 ग्राम्स सौल्ट, 500 ग्राम्स फलार खरीदा। बताएं इनका टोटल कितना वेट हुआ। इसके लिए हमें 230 और 500 को एड करना होगा। जीरो प्लस जीरो इस जीरो, थ्री प्लस जीरो इस थ्री, एंड टू प्लस फाइब इस सेवन। तो आंसर आया, 730 ग्राम्स में अपनी जोमेटरी बॉक्स में मौजूद किसी भी दो चीजों का वेट करें। वेंग स्केल की मदद से और उनका टूटल वेट ग्राम्स में मालूम करें। वेंग अनी तू एक्युपमेंट्स फ्रम यूर जोमेटरी बॉक्स विद हैल अफ वेंग स्केल अद कैल्कुलेट दे टूटल वेट इन ग्राम्स। अब ये देखें। इसका वेट है 16 किलोग्राम्स। इसका वेट है 10 किलोग्राम्स। क्या आप बता सकते हैं। How much more does the bag of rice weigh than the bag of wheat? बिल्कुल सही! 5 किलोग्राम्स ऑफ ब्रेक्स दोस्तों, उमीद है आपको वेट के बारे में जानकर बहुत मजा आया होगा। मेरा वेट है 22 किलोग्राम्स। क्या आपको अपना वेट मालूम है? Find out your weight using a weighing scale and share with your partner. अब आप इन questions को solve करें और किलोग्राम्स या ग्राम्स में answers लिखें। आपके